जय हिंद, मेरा नाम Aman Chugh है एंड आई होपफुली बिलीव कि आपने Portfolio Education Services इनिशिएटिव क्या है उसके बारे में आपने वीडियो देख ली होगी। इस वीडियो में मैं जिक्र करूंगा कि आपको Stock Churning और स्टॉक SIP को कैसे इंप्लीमेंट करना है। वो बताने से पहले पहले मैं आपको थोड़ा इसके बारे में क्रक्स बताने की कोशिश करता हूं। Stock Churning वो shares हैं जिसको हम चर्न करेंगे, यानी कि जिनमें फटाफट रैली आई और हम उसको प्रॉफिट बुक करके बाहर निकलेंगे, हम उन, उसके साथ लॉन्ग टर्म खड़े नहीं होंगे, क्योंकि नॉर्मली कोई भी स्टॉक लॉन्गर टर्म में ऐसे बढ़ता नहीं जाएगा, हमेशा स्टॉक करेक्ट होता है एंड धीरे-धीरे करके करेक्ट होते होते ऊपर बढ़ता है। और जरूरी नहीं है कि हमेशा बढ़ता ही रहे, करेक्ट होते होते कभी-कभी वापस पे करेक्शन मोड में भी आ जाता है, इसलिए हम नॉर्मली उसको चर्न करने की कोशिश करते हैं। सिमिलरली कुछ Stocks ऐसे होंगे जिसमें हम एवरेज आउट करते करते लगाते रहेंगे, यानी कि SIP मोड, यानी कि जिसको मैं स्टॉक SIP बोलूंगा, <clears throat> यानी कि एक Stock Churning हो गया, एक स्टॉक SIP हो गया। दूसरा पॉइंट यह है कि जरूरी नहीं है कि कोई शेयर Stock Churning में ही रहेगा, कोई शेयर कभी Stock Churning में रह सकता है, कभी वो स्टॉक SIP में हो सकता है और कभी वो दोनों में भी हो सकता है। तीसरा पॉइंट यह है कि कभी भी हम जो Stock Churning या स्टॉक SIP करेंगे, नॉर्मली अच्छे लार्ज कैप shares में ही करने की कोशिश करेंगे, हम स्मॉल कैप मिड कैप में नॉर्मली एक्सपोजर नहीं लेते। चौथा पॉइंट यह है कि जो Stocks जिसमें आप churning करेंगे या जो आप SIP करेंगे, नॉर्मली मैं खुद अपने फैमिली अकाउंट्स में भी वैसे ही इंप्लीमेंट करता हूं, क्योंकि मैं खुद भी जो education समझता हूं और जो मैं आपको education इंपार्ट करता हूं, तो जो Portfolio अपने Stocks का या Mutual fund का जो मैं अपना खुद का डेवलप करता हूं, चाहे SIP के थ्रू चाहे churning के थ्रू, मैं वही अपने जो, जो मेरे जो सब्सक्राइबर्स हैं उनको भी मैं वैसे ही एजुकेट करने की कोशिश करता हूं। एंड सबसे मेजर पॉइंट ये है, ये कोई Advisory या Broking service नहीं है, ये एजुकेशनल service है, ताकि आप education के साथ-साथ अपने Portfolio को बिल्ड करें। इसमें बेस्ट पार्ट होगा कि अगर आपके दो सेपरेट डीमैट अकाउंट हो, एक में आप churning के Stocks का डीमैट अकाउंट रखें और एक में आप SIP जो Stocks लगाएंगे उसका अलग डीमैट अकाउंट रखें, क्योंकि अगर आपका एक ही डीमैट अकाउंट में दोनों Portfolio होंगे तो कई बार एवरेज प्राइस आपका खराब हो सकता है। तो ये मेरी रिकमेंडेशन है, बाकी चॉइस आपकी है। आते हैं समझने के लिए कि Stock Churning में क्या करेंगे। सबसे पहले तो आपको Stock Churning के लिए अपने Portfolio में कि कितना स्टॉक में चर्न करने के लिए आप पैसा एलोकेट करना चाहते हैं, ये वो आपको फाइनल करना है। हो सकता है आपका 6 लाख का Portfolio, हो सकता है 60 लाख का Portfolio, हो सकता है 2 करोड़ का हो, हो सकता है 1 करोड़ का हो, हो सकता है 50 लाख का हो, चॉइस आपकी है।
मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि आपका Portfolio सिक्स लाख रुपीस का है। अब समझो आपका सिक्स लाख का है और मेरा सिक्सटी लाख का है, या मेरा फिफ्टी लाख का है, या मेरा थर्टी लाख का है, या मेरा ट्वेंटी लाख का, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि मैं यहाँ पे ये नहीं बताऊँगा कि अल्टीमेटली कितने shares खरीद लो। मैं कहूँगा कितना पोर्शन खरीद लो, कितना प्रोपोर्शन खरीद लो। जैसे कि सपोज आपका Portfolio सिक्स लाख रुपीस, तो मैं आपको सपोज आपको मैंने बोला कि ए बी सी डी करके ऐसे कोई shares हैं और मैंने बोला ए शेयर वन बाई थर्टीएथ खरीद लो। अब वन बाई थर्टीएथ का मतलब है कि आप उस ए शेयर में ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज लगा देंगे। और ऐसे ही मैंने बोला कि बी शेयर है उसमें वन बाई सिक्सटीएथ खरीद लो, यानी कि बी शेयर में आप टेन थाउजेंड रुपीज लगा देंगे। इसका मतलब ये आपका Portfolio चाहे सिक्स लाख का है, चाहे सिक्सटी लाख का है, चाहे फाइव लाख का है, चाहे सिक्सटी थाउजेंड का है, वो आपकी चॉइस है। मैं तो आपको प्रोपोर्शन बता रहा हूँ। याद रहे उसी प्रोपोर्शन में लगाना जिस प्रोपोर्शन में मैंने आपको बताया, क्योंकि मैं अपने Portfolio, अपने फैमिली Portfolio में भी उसी प्रोपोर्शन में लगा रहा हूँ। आइडिया ये है कि सपोज हमने किसी शेयर में जो ए शेयर था जिसमें वन बाई थर्टी लगाया, अज्यूम करते हैं कि वो शेयर गिर गया, पाँच से दस परसेंट गिर गया, कोई बात नहीं, वन बाई थर्टी और लगा लेंगे, यानी कि एवरेज करने का मौका लगा हमें। यानी कि हम नॉर्मली किसी एक शेयर को तीन या चार बार भी एवरेज कर पाएँगे, क्योंकि हमने हर बार एक स्मॉल प्रोपोर्शन लगाया है। और साथ में अगर सपोज वो शेयर ऊपर की तरफ चला गया तो उसमें हम देखेंगे कि अगर हम, हमें इसमें और लगाना है तो अगर मैंने बोला वन बाई थर्टीएथ और लगा दो, तो यानी कि आपका वन बाई फिफ्टींथ हो जाएगा पूरा एक्सपोजर। और अगर मैंने बोला कि उसमें हाफ प्रॉफिट बुक कर लो, तो यानी कि वन बाई थर्टी जो आपने खरीदा था बीस हजार रुपए जो आपने लगाए थे, और समझो फाइव परसेंट ऊपर चला गया और मैंने बोला प्रॉफिट बुक कर लो, हाफ प्रॉफिट, तो आपका रिमेनिंग पोर्शन सिर्फ वन बाई सिक्सटीएथ रह जाएगा, यानी टेन थाउजेंड रुपीज की ओरिजिनल होल्डिंग रह जाएगी। बट ऑब्वियस है, हम नॉर्मली Stock Churning में फाइव सेवन परसेंट के नॉर्मली एक मोटो रखते हैं कि उस प्रॉफिट टारगेट के बाद निकल लें, मगर नॉर्मली कई बार हम टेन फिफ्टीन परसेंट का भी टारगेट रखते हैं। एक्चुअली क्या है, मार्केट चेंज होती रहती है। आजकल की प्रेजेंट मार्केट में फाइव सेवन परसेंट के प्रॉफिट में भी हम बाहर निकल जाते हैं। कभी मार्केट की पिच अच्छी होती है तो टेन फिफ्टीन परसेंट भी हम आराम से लेते हैं। आइडिया ये रहता है कि हम एक तरह से प्रॉफिट लेके चर्न करके बाहर निकले, किसी और में घुस जाएँ, या हाफ प्रॉफिट लेके उसमें बुक कर दें ताकि अगर और ऊपर गया तो और प्रॉफिट ले लेंगे, नीचे आया तो एवरेज कर लेंगे। यानी कि Stock Churning का मतलब यह है कि हम उसको चर्न करते रहें, जुड़े ना रहें। एंड आपने देखा होगा हिस्टोरिकली कोई भी शेयर आप उठा के देख लें, चाहे मारुति, चाहे एमआरएफ, चाहे HDFC bank, ICICI bank, SBI, ONGC, Indian Oil, Vedanta, Tata Steel, कोई भी शेयर हमेशा की तरह ऐसे नहीं जाता, हमेशा ऐसे ऐसे करते जाता है या कभी ऐसे ऐसे करते नीचे भी आता है। इसलिए हमें चर्न करना बहुत जरूरी है। ऐसे ही जैसे मैंने Stock Churning का जिक्र किया, ऐसे एक दूसरा जो हम Portfolio डेवलप करते हैं वो है स्टॉक के साथ SIP करना। अज्यूम करते हैं कि आपकी जो SIP की अमाउंट है मंथली वो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज है।
हम नॉर्मली हर महीने फोर सिप्स करते हैं नॉर्मली, तो यानी कि हर हफ्ते यानी कि फाइव फाइव थाउजेंड रुपीज लगाएंगे। आपकी चॉइस है, आप ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज का SIP लगाते हैं, फोर्टी थाउजेंड का लगाते हैं, फिफ्टी थाउजेंड का लगाते हैं, आपको उसको डिवाइड बाय फोर कर लेना है हर बार जब आप SIP लगाएंगे। और नॉर्मली हम हर महीने फोर सिप्स करते हैं, मगर कोई जरूरी नहीं है कि हम फोर ही करेंगे। भाई मार्केट में करेक्शन नहीं हुआ, मार्केट में एवरेज आउट नहीं हुआ, तो हम इस बार चार सिप्स नहीं करेंगे, दो ही करेंगे हो सकता है। तो अज्यूम करते हैं <clears throat> मैंने आपको बोला कि SIP में आप ये पांच शेयर ले लीजिए और हो सकता है उन सारे शेयरों का प्राइस वन थाउजेंड से कम है, फिर तो आप फाइव थाउजेंड को फाइव shares में डिवाइड कर देंगे, जितने जितने शेयर बनते हैं वो आप खरीद लेंगे। मगर अगर किसी शेयर का प्राइस वन थाउजेंड से ज्यादा है, समझो किसी शेयर का प्राइस फिफ्टीन हंड्रेड है, आपके पास चॉइस है, आप फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज का शेयर खरीद के बाकी जो shares हैं उन फोर shares में थर्टी फाइव हंड्रेड को डिवाइड कर देंगे। दूसरा ऑप्शन ये भी है, आप फिफ्टीन हंड्रेड का शेयर को इग्नोर कर देंगे और फाइव थाउजेंड को बाकी चार शेयर में डिवाइड कर देंगे, ऐसा भी कर सकते हैं, चॉइस आपकी है। हालांकि मेरी रिकमेंडेशन ये रहेगी कि किसी तरीके से पांचों शेयर में एक्सपोजर ले लें, मगर कई बार आपका SIP का अमाउंट अगर कम होता है तो कई बार आप नहीं ले पाएंगे, तो that's hardly any any issue, क्योंकि अल्टीमेटली हम सारे शेयर जिसमें भी हम SIP लगाने की कोशिश कर रहे हैं, वी आर ट्राइंग कि हम सारे shares बेस्ट पकड़ें। मैं इनफैक्ट कहना ही भूल गया, Stock Churning हो या स्टॉक SIP हो, दोनों केस में हम लार्ज कैप लगाने की कोशिश करते हैं। सिर्फ Stock Churning नहीं, स्टॉक SIP में भी हम इसका ख्याल रखते हैं, खास ख्याल रखते हैं। अब समझिए कि हमने कोई A B C D shares में लगाया SIP, पहला SIP, दूसरे SIP में हो सकता है इसमें सिर्फ ए जो है वो बहुत करेक्ट हुआ, बी सी वहीं पे खड़ा रहा और डी बहुत बड़ा चला गया, यानी कि ऊपर चला गया। तो हमें बी सी को एवरेज करने की जरूरत नहीं है, हम शायद ए को एवरेज करेंगे, डी को करेंगे और शायद कोई ई और एफ कोई नया शेयर पकड़ेंगे। यानी कि इसमें बेस्ट पार्ट ये है कि हम अपने हिसाब से वही शेयर को एवरेज करेंगे जो शेयर या तो गिरा हो ज्यादा या बड़ा हो ज्यादा। जो शेयर वहीं पे खड़ा उसको एवरेज करने की क्या जरूरत है। और ये बहुत बड़ा एडवांटेज है जो Mutual fund में हम नहीं इंप्लीमेंट कर सकते। अब एक और पॉइंट है, लेट से हमने किसी महीने में दो ही सिप्स करी। अब बट ऑब्वियस है आपने तो सिर्फ टेन थाउजेंड रुपीज लगाया होगा क्योंकि आपका मंथली SIP का जो अमाउंट था वो ट्वेंटी थाउजेंड था, तो कोई बात नहीं। नेक्स्ट मंथ में जो हम पहली SIP लगाएंगे उसमें जो आपको फाइव थाउजेंड रुपीज लगाना होगा, पिछले महीने के जो कैरी फॉरवर्ड टेन थाउजेंड था प्लस जो अगले महीने में जो फाइव थाउजेंड आपको लगाना है, यानी कि आप नेक्स्ट मंथ की फर्स्ट SIP में फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज का SIP लगाएंगे। यानी कि आप भी वैसी कर रहे हैं जैसे मैं कर रहा हूं अपने फैमिली अकाउंट में। समझो कि मेरी SIP का अमाउंट है, समझो कि दो लाख रुपए महीना, तो मैं भी उसको डिवाइड बाय फोर कर देता हूं और मैं भी वैसे ही इंप्लीमेंट करता हूं। और समझो आपकी SIP का अमाउंट चाहे ट्वेंटी थाउजेंड है, चाहे आपकी SIP का अमाउंट हो सकता है टू लाख हो, हो सकता है आपकी SIP का अमाउंट पांच लाख रुपए हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, आपको उसको डिवाइड कर देना है अज्यूम करके कि हर महीने फोर सिप्स रहेंगी।
तो यानी कि इस तरीके से हम SIP बाय SIP हम अल्टीमेटली अपने Portfolio को डेवलप करते रहेंगे। यानी कि एक हमारा Stock Churning का Portfolio डेवलप होता रहेगा, एक हमारा स्टॉक सिप्स का Portfolio डेवलप होता रहेगा। एंड आप रियलाइज करेंगे कि धीरे धीरे करके over a period of time आपका Portfolio और मेरा Portfolio सेम हो जाएगा, क्योंकि आपके जो Portfolio में जो churning वाले Stocks होंगे, कबाड़ वाला निकलता रहेगा और अच्छे वाले Stocks आते रहेंगे, क्योंकि हमारे churning में अच्छे वाले Stocks ही होंगे। और आपका Portfolio स्टॉक SIP का वैसे ही बनता रहेगा जैसे मेरा खुद का फैमिली अकाउंट में बनता रहता है। तो यानी कि इसलिए हम normally mark to market position normally share नहीं करते, क्योंकि हर एक का डिफरेंट होता है, क्योंकि डेली हर रोज कोई ना कोई सब्सक्राइबर्स ज्वाइन होते हैं। मगर पास्ट परफॉर्मेंस आप जरूर देख सकते हैं, क्योंकि पास्ट परफॉर्मेंस जब से आप जुड़े होंगे आप वहां से परफॉर्मेंस हमेशा कैलकुलेट कर सकते हैं, उसमें कोई इश्यू नहीं है। अब मैं आखिर में यह कहना चाहता हूं कि स्टॉक SIP हमारा सबसे बड़ा पंचनामा है, क्योंकि stock SIP better than mutual fund SIP है, और इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो है, देखना मत भूलना, क्योंकि नॉर्मली हम Mutual fund SIP से बड़ी प्रभावित होते हैं, मगर स्टॉक SIP में जो एडवांटेज है वो Mutual fund के SIP में नहीं मिल सकता। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको Stock Churning और स्टॉक, आ, SIP दोनों क्लियर है, क्योंकि अगर क्लियर नहीं तो वीडियो को एक बार दोबारा देख लेना। एंड मैं उम्मीद करता हूं कि इस जर्नी में आप भी education के साथ अपने Portfolio को बिल्ड करेंगे। Thank you very much. जय हिंद।